2014 अक्टूबर से मेरे पास एक ही तरीका था वीडियो से समझाने के लिए। बहुत लोग मुझे यहाँ बोलते हैं और मैं पूरी दुनिया में जब घूमता हूँ, अपने देशवासियों से मिलता हूँ, तो वो लोग बोलते हैं मुझे कि अभी भाई आप क्यों समझाते हो इन लोगों को। कई बार मुझे भी लगता है ऐसा कि मैं समझाता क्यों हूँ। जैसे वो लोग जितने India से बाहर रह रहे हैं आज की तारीख में, सब खुश हैं अपनी जिंदगी में, सब मस्त हैं, उन लोगों से उन लोगों को कोई लेना देना नहीं है आप लोगों से। आप लोग देखते होंगे ना, जो प्रधान सेवक जाते हैं तो नारे लगते हैं, सब बड़े खुश हैं, मगर इनमें से कोई देश वापस लौट के नहीं आता है। Nobody comes back. अभी मैं तीसरी बार एक ही फिल्म देख रहा था, ट्वेल्थ फेल रीस्टार्ट। मैं आपको एक बात, मतलब मैं ज्ञान नहीं बांटना चाहता आप लोगों को, you know, मेरे पास कोई ऐसा ज्ञान नहीं है जो आप लोगों को पता नहीं है। फर्क ये है कि आप लोग सत्य से डरते हैं और सत्य कभी Viral होता ही नहीं है। कई बार मैं Instagram पे चले जाता हूँ, जैसे आप लोग भी जाते होंगे, Instagram में रील्स होती है, मैं देखता हूँ जो सबसे गंदी और भद्दी रील्स होती हैं उनको सबसे ज़्यादा व्यूज़ मिलते हैं। जो सबसे गंदे और भद्दे वीडियोस बनाते हैं उनके सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, मिलियन मिलियन है। तो अपने देश में बिक क्या रहा है? हुँ? अपने देश में असत्य बिक रहा है और असत्य बेचने के लिए, राजनीतिक असत्य बेचने के लिए गोदी मीडिया उसकी दुकान लगा के बैठी है। इन लोगों को किसी को आपकी परवाह नहीं है, और हो भी क्यों? आज की तारीख में तो पड़ोसी पड़ोसी की परवाह नहीं करता, आपकी परवाह क्यों करेंगे? वो आपको जानते तो नहीं है। अब चुनाव आ रहे हैं, वापस से वही कहानियां शुरू हो जाएगी। धर्म, धर्म पे आप लोग वोट देंगे, जात पात पे वोट देंगे। मेरे ऐसे कई वीडियो हैं जिसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि काबिलियत पे वोट करें, चाहे किसी भी पार्टी का हो, इससे कोई लेना देना नहीं है मुझे। किसी भी पार्टी का हो, अगर वो काबिल इंसान है तो आप वोट करें। और एक और चीज मैं बोलता हूं, जो हम लोग यहाँ देखते हैं जब हम लोग वोट करते हैं, कि हम लोग अपने बच्चों की तरफ देखते हैं अमेरिका में, कि हमारे बच्चों की जो ख्वाहिशें हैं, क्या ये उम्मीदवार जो खड़ा हो रहा है ये हमारे बच्चों की ख्वाहिशें पूरी कर सकता है? हम वो देख के करते हैं। हम यहाँ पे कह रहा, मैं कहता नहीं हूँ हिंदू मुसलमान जो भी है, मगर हम जैसे हिंदू हैं, हम लोग ईसाइयों को वोट करते हैं ना, हमें पता है कि ये काबिल काबिल आदमी है और अगर ईसाई है तो हमारे लिए अच्छा है। और ऐसे कितने लोग आप लोग जानते हैं? मुझे ऐसे पांच परिवार का नाम बताएंगे आज की तारीख में पूरे अमेरिका के अंदर, जहाँ पे मिलियंस इंडियंस रहते हैं और मिलियंस में पता नहीं कितने हिंदू होंगे, I think 90% Hindu होंगे, जो यहाँ पे कोई तकलीफ में है।
आप लोग की तकलीफ की जड़ मालूम है क्या है? वो जड़ ये है कि आप लोग सत्य से डरते हो, बहुत जबरदस्त तरीके से सत्य से डरते हो आप लोग। सबसे ज्यादा तकलीफ ये है। और दूसरी तकलीफ जो आप लोगों को सबसे ज्यादा है वो है किसी भी नेता की, किसी भी विचारधारा की अंधभक्ति करना। जबकि आप लोगों को पता है कि इस अंधभक्ति का जो जो भी नतीजा होगा वो आपके बच्चों पे होगा, आपके परिवार पे होगा। आप कितने चिल्ला लो, सिलेंडर 400 से 1100 हो गया, बिजली के भाव बढ़ गए, महंगाई बढ़ रही है, ये कर रही है, इसमें आपका नेता जिम्मेदार नहीं है। क्योंकि नेता जो है ना, मैं कोई ज्ञान बांटने नहीं बैठा है, कहीं आप लोग सोचो मैं ज्ञान बांटने, मैं तो अपना तजुर्बा बता रहा हूँ। नेता जो है ना, वो आप लोगों को इस्तेमाल करने के लिए उसमें काबिलियत है, वो काबिल आदमी है आपका नेता। वो जानता है कि आप लोगों को कैसे इस्तेमाल किया जाए अपने बच्चों के लिए, उसके खुद के बच्चों के लिए। अब कई बार ऐसा हुआ है और आप लोग भी जानते हैं कि ऐसे डेटाज आते हैं, पोस्ट आते हैं सोशल मीडिया में, इस नेता का बच्चा अमेरिका पढ़ रहा है, इस नेता का बच्चा लंदन पढ़ रहा है, फिर भी आप लोगों को समझ नहीं आती। अब जो खुद ही के पांव पे कुल्हाड़ी मारने के लिए तैयार है उसको तो ऊपर वाला भी उसकी मदद नहीं कर सकता। अब आप ट्रेन के आगे जाके खड़े ही हो जाओ तो ट्रेन तो आपके ऊपर से निकल ही जाएगी। तो ट्रेन आपको या तो दिखती नहीं है, और अगर दिखती है तो आप मानने को तैयार नहीं हो कि सामने से ट्रेन आ रही है। बाकी आप लोगों की मर्जी, मतलब गंद संद वीडियो जो होते हैं जिसका कोई सर पैर नहीं है, जो आप लोगों को कुछ समझाने की बात नहीं करते, समाचार को ही समाचार की तरह बताना, एक अपने स्टाइल से बताना, उससे कोई इम्प्रूवमेंट तो नहीं होगी आप लोगों की लाइफ में, कभी नहीं होगी। मैं अपनी कहानी तो बताना नहीं चाहता आप लोगों को, सब लोगों को जो मुझे जानते हैं, मेरी कहानी जानते हैं, मेरा बैकग्राउंड जानते हैं, और मगर मैं एक बात आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि 20 साल के अंदर अंदर अमेरिका में जो भी इंडियन आए हैं 20 इयर्स के अंदर अंदर वो इतना कर लेते हैं कि आने वाले 2-3 पुश्तें उनकी सेटल हो जाती है, ठीक है। और अपने यहाँ क्या होता है, अपने यहाँ 7 पुश्तें लगी रहती है, लगी रहती है और एक पुश्त बर्बाद कर देती है। और आज की तारीख में आज की सियासत ने यही किया है कि उनको इस तरह एक कहते हैं ना, आप लोग बोलते हो कि अफीम चटा दी गई है धर्म की, कि उनको ये एहसास नहीं हो रहा है कि वो अपने आप को तो बर्बाद कर ही रहे हैं, वो अपने आने वाली पुश्तें भी बर्बाद कर रहे हैं। क्योंकि इतने कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड के अंदर जहाँ पे एक चीज पड़ी है और उसके लेने वाले हजारों हैं, उस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड की रेस में से तो आप लोग बाहर हो चुके हो, अमूमन भारतीय बाहर हो चुका है। आप कितना ही कर ले, मैं आज की तारीख में जैसे अंबानी की शादी थी, मैं इनइक्वालिटी देखता हूँ, एक ज़बरदस्त इनइक्वालिटी थी, थी बहुत अच्छी शादी हुई, बहुत सब लोगों को बुलाया, बड़ी गर्व की बात है, मगर कितनी ह्यूज दिखाई गई है, you know बिल्कुल भी इक्वल नहीं है समाज। तो अमीर अमीर होता जाएगा और गरीब गरीब होता जाएगा, और ये अपने देश में कभी रुकने वाला नहीं है, कभी भी नहीं रुकेगा, चाहे किसी की भी सरकार आ जाए। मैं आपको गारंटी करता हूं, क्योंकि समाज ही सियासत बदल सकता है। समाज ही सियासती जो चीज है कि जो सियासत ही समाज बदल सकता है, जो मैं कहना चाहता हूं आप लोगों को, समाज जब तक नहीं बदलेगा जब तक सियासत नहीं बदलने वाली, ये बात सौ प्रतिशत है। आप कुछ भी कर लो। हम अमेरिका में रहते हैं, अमेरिका एक सक्षम you know प्रजातंत्र है। यहाँ पे आज की तारीख में आज के राष्ट्रपति को भी हम लोग सवाल करें तो हमारे पे कोई FBI, ED, income tax, income tax कुछ नहीं हो सकता, it's impossible. तो खैर आप लोग सोचो, मेरा काम था आप लोगों को समझाना, because end of the day मुझे भी दुनिया से जाना है और मुझे इस चीज का तो पता रहेगा, चलो आज मेरी बात नहीं समझ रहे, मगर जो लोग आज तकलीफ में हैं उनके बच्चे और या उनके बच्चे के बच्चे, ये तो डिजिटल मीडिया पे चले गया है अब आज की तारीख में, तो ये वीडियोस तो कहीं जाने वाले हैं नहीं। आज के दौर में आपको समझ नहीं आ रहा है तो ना समझिए, ठीक है, जब सर पे पड़ेगी तब आप लोगों को समझ में आ जाएगा या आपके बच्चे समझाएंगे। और ये सोशल मीडिया पे जो गाली गलोच करते रहते हैं, मैं इन लोगों की फेक आईडीज में, ये अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। They are done for their life, इन लोगों का कुछ नहीं होने वाला। मुझे गाली बक के आपके घर में दस्तरखान या पकवान नहीं आने वाले, ये बात गारंटी कर लीजिए। और जहां तक धर्म का सवाल है, वो बहुत ही पर्सनल चीज होती है, आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहिए। हमें यहाँ कोई फोर्स नहीं करता अमेरिका के अंदर कि ये धर्म मत करिए, वो मत करिए। हमारे तो एक से एक यहाँ मंदिर बन रहे हैं, एक से एक मस्जिद बन रहे हैं। ना तो कोई यहाँ गोरा आके हमें आज तक बोला बीस बाईस साल पच्चीस साल में, ना कोई यहाँ की अथॉरिटीज हमें बोली, कभी नहीं बोली। मगर I don't know what to say, मतलब आप लोग अपने आप को बर्बाद करने के लिए, अमूमन भारतीय अपने आप को बर्बाद करने की डगर पे चल चुका है और आप लोग बर्बाद होंगे, ये बात मैं आपको गारंटी करता हूं। क्योंकि महाभारत में श्री कृष्ण ने कहा था एक बारी कि पूर्ण विध्वंस के बाद ही नई परंपराएं जन्म लेती है। तो पूर्ण विध्वंस की तरफ आप लोग चल चुके हैं। आप लोग ये सोचें कि आपका नेता आपकी परवाह करता है, आपका नेता आपके घर में आके कुछ आप लोगों को दो रोटी देने वाला है, तो ऐसा ना तो पहले हुआ था, ना आज हो रहा है, ना आने वाले वक्त में होएगा। तो आप लोग आप लोग अफीम सूंघिए धर्म की, अच्छी बात है, धर्म की अफीम सूंघिए, धर्म रक्षक बनिए। जैसे तो श्री राम ने आपको ईमेल किया कि भाई हम मैं फंस गया हूं, अब मुझे बचाइए।
बहुत लोग आपसे झूठ बोल रहे हैं और वो अपनी, अपने फ़ायदे के लिए बोल रहे हैं। नेता आपसे झूठ बोलते हैं, नेताओं के नीचे जो बैठे हैं छुट भैया नेता आपसे झूठ बोलते हैं, जो Youtube पे बने हुए नेता वो आपसे झूठ बोलते हैं, क्योंकि हर एक को अपना घर चलाना है। तो आपको चलाना ही नहीं चलाना अपना घर, ये आपकी मर्जी, मगर आप लोग बहुत ही संकट के दौर में अब आप लोग जाने वाले हो। अगर आप लोग अभी भी नहीं चेते, 2024 में आपके पास आखिरी चांस है, इसके बाद आप लोगों के पास चांस नहीं मिलेगा। आप लोग अगर काबिलियत पे आप लोगों ने वोट दी नहीं दिया और जात पात पे और धर्म देख के वोट दिया तो आपका पूर्ण विध्वंस निश्चित है। जय हिंद।